कोई भी सपना साकार करने के लिए सबसे जरूरी है सही कोच का होना। चुनिए CGPSC e-pathshala classes को और करें अपने CGPSC and Vyapam का सपना साकार। Download the app now.
Hello student, मैं निखिल कुमार एक बार फिर आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल cgpsc e-pathshala में। CGPSC e-pathshala में आज हम डिस्कस करने वाले हैं हमारे प्रदेश के नवगठित 30वां जिला सारंगढ़-बिलाईगढ़ पर। देखिए, कल के क्लास में हमने जो है हमारे प्रदेश के 29वें जिले मोहला मानपुर अंबागढ़ चौकी का एक डिटेल वीडियो कवर किया। मैप बना करके सारे लोकेशन ट्रेस करके हमने जो है कल के क्लास में हमारे प्रदेश के 29वां जिला मोहला मानपुर अंबागढ़ चौकी को कवर किया है। आज के इस क्लास में हम डिस्कस करने वाले हैं हमारे प्रदेश का 30वां जिला सारंगढ़-बिलाईगढ़। देखिए, ध्यान समझते हुए चलिएगा। सबसे पहले हम देखेंगे कि ये जो आपका सारंगढ़-बिलाईगढ़ जो आपका नवगठित जिला है, इसकी सीमाएं किस किस अन्य जिला या किस राज्य के साथ सीमा साझा करती है। देखिए, यहां पर है आपके डायरेक्शन का सिंबल, ये ऊपर है आपका नॉर्थ यानी कि उत्तर, नीचे आपका साउथ दक्षिण, ये है आपका ईस्ट पूर्व और ये है आपका वेस्ट यानी कि पश्चिम। अब देखिए, ये है आपका सारंगढ़-बिलाईगढ़ जिला। सारंगढ़-बिलाईगढ़ जिले की जो उत्तरी सीमा है, सारंगढ़-बिलाईगढ़ जिले की उत्तरी सीमा जांजगीर चांपा और रायगढ़ जिले के साथ सीमा साझा करती है। पहले जिलों के नाम को ट्रेस कर लीजिए। सारंगढ़-बिलाईगढ़ जिले की उत्तरी सीमा आपके जांजगीर चांपा और रायगढ़ के साथ सीमा साझा करती है, जबकि इसकी जो दक्षिणी सीमा है, इसकी दक्षिणी सीमा ये महासमुंद जिले के साथ सीमा साझा करेगी। इस सारंगढ़-बिलाईगढ़ जिले की आपकी पश्चिमी सीमा बलौदा बाजार, पश्चिमी सीमा बलौदा बाजार जिले के साथ सीमा साझा करेगी, जबकि इसकी पूर्वी सीमा, पूर्वी सीमा जो है ये उड़ीसा राज्य के साथ सीमा साझा करेगी। ठीक है, उड़ीसा राज्य के साथ सीमा साझा कर रही है। ठीक है, किसी अन्य राज्य की सीमा को स्पर्श कर रही है। इससे क्या ध्यान आएगा, देखिए ध्यान समझिएगा, किसी अन्य राज्य के साथ सीमा साझा कर रही है, इसका मतलब क्या है, ये आपका भू आवेष्टित जिला नहीं है। ठीक है, अगर आप सामान्य अध्ययन का टॉपिक अच्छे से पढ़े होंगे तो वहां आपका एक वर्ड पढ़ने के लिए मिला होगा भू आवेष्टित। भू आवेष्टित का मतलब होता है लैंड लॉक्ड एरिया। ऐसा जिला जिसकी सीमा किसी अन्य राज्य के साथ सीमा साझा नहीं करती उसे भू आवेष्टित आपका जिला कहा जाता है। जैसे कि रायपुर आपका भू आवेष्टित है, दुर्ग आपका भू आवेष्टित जिला है, आपका दंतेवाड़ा भू आवेष्टित जिला है। ये कुछ आपके भू आवेष्टित जिले के एग्जाम्पल है जिसकी सीमा किसी अन्य राज्य की सीमा के साथ आ, सीमा साझा नहीं करती है। ये आपके भू आवेष्टित जिला कहलाते हैं। लेकिन यहां अगर आप देखेंगे तो ये भू आवेष्टित जिला नहीं है। क्यों? क्योंकि इसकी सीमा जो है ये आपके उड़ीसा राज्य के साथ सीमा साझा कर रही है। वैसे ही आपका मोहला मानपुर अंबागढ़ चौकी जिसकी सीमा महाराष्ट्र राज्य के साथ लगी हुई है, तो वो भी आपका भू आवेष्टित जिला नहीं है। ठीक है, एक समझ करके रख लीजिए भू आवेष्टित जिला होता क्या है। तो ध्यान दीजिएगा, उत्तरी सीमा आपका रायगढ़ जांजगीर चांपा, दक्षिणी सीमा महासमुंद, पश्चिमी सीमा आपका बलौदा बाजार, और जबकि इसकी जो पूर्वी सीमा है ये उड़ीसा राज्य के साथ सीमा साझा करती है। अब ये तो जिले और राज्य हो गए, अब तहसील कौन कौन से ये समझ लीजिए।
इस सारंगढ़-बिलाईगढ़ जिले का उत्तरी सीमा जांजगीर चांपा के डभरा के साथ सीमा साझा करती है। जांजगीर चांपा जिले के डभरा तहसील के साथ सीमा साझा करती है, जबकि रायगढ़ जिले के पुसौर तहसील के साथ यह सीमा साझा करेगी। ये दोनों के दोनों उत्तर में स्थित है, ठीक है। दोनों के दोनों किस दिशा में स्थित है? दोनों के दोनों जो है आपके उत्तर दिशा में स्थित है। जबकि इसकी जो दक्षिणी सीमा है यह महासमुंद जिले के सरायपाली के साथ सीमा साझा करती है, महासमुंद जिले के सरायपाली के साथ सीमा साझा करती है। जबकि इसकी आपके पश्चिमी सीमा जो है ये बलौदाबाजार भाटापारा जिले के कसडोल के साथ सीमा साझा करती है। और इसकी जो पूर्वी सीमा है ये अंबा भवना तहसील बरगढ़ जिला उड़ीसा राज्य इसके साथ सीमा साझा करती है। तो यहां तहसीलों से ये प्रश्न पूछे जा सकते हैं, इंपॉर्टेंट है क्योंकि नवगठित जिला है, हर प्रकार से इससे प्रश्न बन सकता है। अब देखिए यहां पर कंफ्यूजन कहां होगा, अगर आप पढ़े होंगे जो हमारे पिछले लेक्चर्स आए थे इसी नवगठित जिले के ऊपर। देखिए यहां पर ये जो आपका डभरा है ना, ये डभरा सक्ती के अंतर्गत जाएगा। अभी और एक जिला बनने वाला है सक्ती, जिसका घोषणा पहले ही कर दिया गया था मुख्यमंत्री भूपेश बघेल जी के द्वारा। 15 अगस्त के स्वतंत्रता दिवस के अवसर पर मुख्यमंत्री भूपेश बघेल जी के द्वारा पिछले साल यानी कि 15 अगस्त 2021 को चार नए जिले के गठन किए जाने की घोषणा की गई थी। मोहला मानपुर अंबागढ़ चौकी, सारंगढ़-बिलाईगढ़, एक है आपका मनेन्द्रगढ़ भरतपुर चिरमिरी और एक है आपका सक्ती, ठीक है, जिसमें से आपका मोहला मानपुर अंबागढ़ चौकी और सारंगढ़-बिलाईगढ़ गठित हो चुका है। सक्ती अभी गठित होना बाकी है। सक्ती जो है ये जांजगीर चांपा से पृथक होकर के बनेगा और इस जांजगीर चांपा से जब ये पृथक होगा सक्ती जिला, तो ये डभरा जो है ये सक्ती में चले जाएगा। लेकिन अभी तक यह अस्तित्व में आया नहीं है क्योंकि इसके सृजन संबंधित नोटिफिकेशन जारी नहीं हुआ है, ठीक है। तो डभरा अगर आप ऑफिशियल नोटिफिकेशन देखेंगे तो उसमें आपका डभरा जो है वो आज भी जांजगीर चांपा में मेंशन कर रहा है, ठीक है। इसके अलावा अगर हम बात करें महासमुंद, महासमुंद में केवल नोटिफिकेशन में बताया गया है कि महासमुंद जिले के सरायपाली तहसील के साथ सीमा साझा करता है, लेकिन एक्चुअली में ये आपका सरायपाली, पिथौरा, बसना ये सभी के साथ सीमा साझा करता है। तो कुछ कुछ चीजें हैं, लेकिन हम ऑफिशियल नोटिफिकेशन में जो भी चीजें लिखी हुई है केवल उन्हीं को लेकर के चल रहे हैं। उत्तरी सीमा जांजगीर चांपा का डभरा और रायगढ़ का पुसौर, दक्षिणी सीमा महासमुंद जिले का आपका सरायपाली, पश्चिमी सीमा बलौदाबाजार जिले का कसडोल और आपका उत्तरी सीमा उड़ीसा राज्य के बरगढ़ जिले के अंबा भवना तहसील के साथ सीमा साझा करेगा। तो ये सीमाओं से प्रश्न आते हैं, थोड़ा सा इसे कवर कीजिएगा, ठीक है। चलिए अब एक एक करके थोड़ा सा इसका डिटेलिंग करते ध्यान समझिएगा। आपका सारंगढ़-बिलाईगढ़ जो है ये हमारे प्रदेश का तीसवां जिला बन रहा है। अट्ठाईसवां कौन सा था? अट्ठाईसवां था आपका गोरेला पेंड्रा मरवाही। उनतीसवां जिला था आपका मोहला मानपुर अंबागढ़ चौकी। तीसवां जिला बन रहा है आपका, बन गया है आपका सारंगढ़-बिलाईगढ़। देखिए मुख्यमंत्री भूपेश बघेल जी के द्वारा 15 अगस्त 2021 को स्वतंत्रता दिवस के अवसर पर चार नए जिले के गठन किए जाने की घोषणा की गई थी। उन चार नए जिलों में एक जिला था आपका सारंगढ़-बिलाईगढ़।
कुछ समय पश्चात अक्टूबर के महीने में 20 अक्टूबर 2021 को दावा आपत्ति से संबंधित एक अधिसूचना राजपत्र प्रकाशित किया गया। दावा आपत्ति से संबंधित अधिसूचना राजपत्र प्रकाशित का मतलब इसके आसपास के जो सीमावर्ती जिले हैं, अगर उन्हें इन नवगठित जिले सारंगढ़-बिलाईगढ़ की सीमाओं से संबंधित किसी प्रकार की अगर आपत्ति हो तो वो 60 दिन का, ये जो आपका दावा आपत्ति का जो आपका अधिसूचना जारी किया जाता है उसमें 60 दिन की अवधि निर्धारित की जाती है। अगर इसकी सीमाओं को लेकर के किसी प्रकार की आपत्ति हो तो वो दावा आपत्ति प्रस्तुत कर सकते थे। ठीक है, अभी सितंबर के महीने में 1 सितंबर 2022 को इस सारंगढ़-बिलाईगढ़ जिले का जो है आपके सृजन संबंधित एक अधिसूचना, एक नई अधिसूचना जारी किया गया। 1 सितंबर 2022 को राजपत्र में यह प्रकाशित हुआ। ठीक है, राजपत्र में यह प्रकाशित हुआ। इंपॉर्टेंट है सृजन संबंधित। सृजन का मतलब होता है इस डेट में यह जिला जो है यह आपका अस्तित्व में आया, अस्तित्व में आ गया। ठीक, अब देखिए इसका औपचारिक तौर पर इसका उद्घाटन, औपचारिक तौर पर इसका उद्घाटन किया गया 3 सितंबर 2022 को सारंगढ़ के खेल भाटा मैदान से। ठीक है, सारंगढ़ के खेल भाटा मैदान से जो है इस आपके सारंगढ़-बिलाईगढ़ जिले का उद्घाटन किया गया मुख्यमंत्री भूपेश बघेल जी के द्वारा। एक उद्घाटन समारोह आयोजित किया गया जिसके मुख्य अतिथि थे आपके मुख्यमंत्री भूपेश बघेल जी, जबकि इस उद्घाटन समारोह की अध्यक्षता कर रहे थे आपके प्रेम साय सिंह टेकाम, जो कि मुख्यमंत्री भूपेश बघेल के तेरह कैबिनेट मंत्रियों में से एक है। इन प्रेम सिंह टेकाम के पास, प्रेम साय सिंह टेकाम के पास जो है वर्तमान में आपका स्कूल शिक्षा, स्कूल शिक्षा एवं एससी एसटी ओबीसी अल्पसंख्यक, अल्पसंख्यक विकास विभाग जो है इनके पास है। ठीक है, जैसे आप सभी को पता होगा हमारे प्रदेश में टोटल आपके मुख्यमंत्री सहित तेरह कैबिनेट मंत्री है और हर एक मंत्री के पास अपना एक एक सेपरेट विभाग है। तो ये जो आपके प्रेम साय सिंह टेकाम है, ये भी एक कैबिनेट मंत्री है जिनके पास स्कूल शिक्षा तथा अनुसूचित जाति जनजाति अन्य पिछड़ा वर्ग अल्पसंख्यक वर्ग विकास विभाग जो है इनके पास है। ये इस उद्घाटन समारोह की अध्यक्षता कर रहे थे, प्रभारी मंत्री थे आपके सारंगढ़-बिलाईगढ़ के। तो ये आपके 3 सितंबर 2022 को खेल भाटा मैदान सारंगढ़ से इस नए जिले का उद्घाटन किया गया और इस तिथि को जो है ये जिला आपका अस्तित्व में आया। ठीक, अब देखिए ये जो सारंगढ़-बिलाईगढ़ जो आपका नवगठित जिला है ये किस जिले से पृथक होकर के बन रहा है? इसका मातृ जिला है आपका रायगढ़ और आपका बलौदा बाजार भाटापारा। ठीक है, बलौदा बाजार भाटापारा जो बलौदा बाजार जिला है, हम तो नॉर्मल बोलचाल की भाषा में इसे बलौदा बाजार जिला बोल देते हैं, लेकिन इस बलौदा बाजार जिले का भी पूरा नाम है बलौदा बाजार भाटापारा। जैसे कि अभी हम पढ़ रहे हैं ना सारंगढ़, बिलाईगढ़, मोहिला मानपुर, अंबागढ़ चौकी, ठीक वैसे जो है आपके इस बलौदा बाजार का भी पूरा नाम है बलौदा बाजार भाटापारा। ठीक है, तो देखिए ये दो जिलों से पृथक होकर के अस्तित्व में आ रहा है, एक है रायगढ़ और दूसरा है आपका बलौदा बाजार भाटापारा। किस प्रकार से, ध्यान से देखिएगा। यहां पे जो आपके जो बिलाईगढ़ वाला हिस्सा है, ये वाला हिस्सा, ठीक है, इधर वाला जो हिस्सा है ये हिस्सा आपका बलौदा बाजार से, बलौदा बाजार, बलौदा बाजार से पृथक हुआ है। जबकि इधर वाला जो हिस्सा है आपका सारंगढ़, सरिया, बरमकेला वाला, ये आपका रायगढ़ से पृथक हुआ है, रायगढ़, ठीक है, ये रायगढ़ का हिस्सा था। यहां से जो है ये पूरा का पूरा जो हिस्सा है, ये इधर वाला हिस्सा, ये आपका रायगढ़ के अंतर्गत था, ठीक है। तो आपका सारंगढ़ जो है ये पृथक हुआ है रायगढ़ से, और बिलाईगढ़ जो है ये पृथक हुआ है आपके बलौदा बाजार से, ठीक। तो ये इसकी मातृ जिला कौन है आपका? रायगढ़ और बलौदा बाजार भाटापारा। अब देखिए जो नवगठित जिला है आपका सारंगढ़-बिलाईगढ़, ये एक तो रायगढ़ से पृथक हुआ है और दूसरा बलौदा बाजार भाटापारा से पृथक हुआ है। अगर हम बात करें रायगढ़ जो है ये बिलासपुर संभाग के अंतर्गत आता है, जबकि बलौदा बाजार जो है ये आपके रायपुर संभाग के अंतर्गत आता है, ठीक है। लेकिन ध्यान दीजिएगा जो नवगठित जिला है आपका सारंगढ़-बिलाईगढ़, ये आपके बिलासपुर संभाग के अंतर्गत आएगा, ठीक है। किस संभाग के अंतर्गत आएगा? बिलासपुर संभाग के अंतर्गत। अब देखिए बिलासपुर संभाग के अंतर्गत अब जिलों की संख्या कितनी हो गई? एक आपका मुंगेली है, दूसरा गोरेला पेंड्रा मरवाही, तीसरा बिलासपुर खुद, चौथा है आपका कोरबा, पांचवा जांजगीर चांपा, छठवां है आपका रायगढ़ और सातवां, सातवां है आपका ये सारंगढ़-बिलाईगढ़, ठीक है। तो टोटल कितना हो गया? एक दो तीन चार पांच छह सात। टोटल अब जो हो गया है आपके बिलासपुर संभाग के अंतर्गत जिलों की संख्या हो गई है सात। सक्ती अभी अस्तित्व में आया नहीं है, सक्ती जैसे ही अस्तित्व में आएगा तो बिलासपुर संभाग में जिलों की संख्या हो जाएगी आठ। अभी आपके जिलों की संख्या कितनी है? सात। कल के डेट में हमने देखा था आपका दुर्ग संभाग, दुर्ग संभाग के अंतर्गत जिलों की संख्या कितनी हो गई है? दुर्ग संभाग के अंतर्गत जो है आपके जिलों की संख्या हो गई है सात। वैसे ही आपके बिलासपुर संभाग के अंतर्गत भी जिलों की संख्या कितनी हो गई है? सात। अगर अंतरराज्यीय सीमा किस राज्य के साथ साझा करता है पूछा जाए तो ध्यान दीजिएगा ये जो है आपका अंतरराज्यीय सीमा जो है ये साझा करता है आपके उड़ीसा के साथ। किसके साथ सीमा साझा करता है? उड़ीसा के साथ, ठीक। अब देखिए इसके अगर हम पड़ोसी जिले की बात करें, इसके पड़ोसी जिले की बात करें तो देखिए चार जिलों के साथ यह सीमा साझा करता है। चार जिलों के साथ हम पिछले स्लाइड में देख चुके थे चार जिले कौन कौन से हैं। एक है आपका जांजगीर चांपा एक, रायगढ़ दो उत्तर दिशा में, महासमुंद तीन दक्षिण दिशा में और बलौदाबाजार भाटापारा चार। तो ये जो है इसके सीमावर्ती पड़ोसी जिले कौन कौन से हैं आपके? रायगढ़, बलौदाबाजार, जांजगीर चांपा, महासमुंद। टोटल चार जिलों के साथ यह सीमा साझा करता है। सेपरेट कथन आधारित प्रश्न भी पूछ सकता है या सिंगल वन लाइनर क्वेश्चन भी पूछ सकता है। अगर उपखंड की बात करें तो इस नवगठित जिले के अंतर्गत दो उपखंड शामिल है, एक है आपका सारंगढ़ और एक है आपका बिलाईगढ़। दो उपखंड इसके अंतर्गत आएंगे। जबकि तहसील की संख्या है पांच। तहसील की संख्या कितनी है? पांच, इंपॉर्टेंट है। देखिए तहसील कौन कौन से है? सारंगढ़, बरमकेला, सरिया, बिलाईगढ़ और भटगांव। कौन कौन सा? सारंगढ़, बरमकेला, सरिया, बिलाईगढ़ और भटगांव। तो टोटल आपके पांच तहसील इस नवगठित जिले के अंतर्गत आएंगे। ठीक है, देखिए सारंगढ़, बरमकेला, सरिया, ये तीनों के तीनों जो है, सारंगढ़, बरमकेला, सरिया, ये तीनों के तीनों आपके सारंगढ़ के हिस्सा है, जबकि बिलाईगढ़ और भटगांव जो है, बिलाईगढ़ और भटगांव आपके बिलाईगढ़ का हिस्सा है। ठीक है, अगर हम बात करें इसके भौगोलिक दशा की, तो यहां से इस नवगठित जिले में प्रवाहित होने वाली मुख्य नदी है आपकी महानदी। एक और नदी प्रवाहित होती है सुरंगी नदी, आगे मैप में से हम डिस्कस करेंगे। जबकि इसके भूगर्भिक या स्थलाकृति बनावट की अगर हम बात करें तो इसकी भूगर्भिक बनावट में जो है आपके कड़प्पा शैल समूह का विस्तार है। किस शैल समूह का विस्तार है? कड़प्पा शैल समूह। और जहां कहीं पर भी कड़प्पा शैल समूह आता है तो वहां पर मुख्यतः आपका चूना पत्थर का भंडारण रहता है। चूना पत्थर, ठीक है, कड़प्पा शैल समूह वाले क्षेत्र में जो है मुख्यतः चूना पत्थर एक मुख्य खनिज के रूप में पाया जाता है। अगर इसके हम भौगोलिक विभाजन की बात करें, भौगोलिक विभाजन यानी कि हमारे छत्तीसगढ़ जो है उसको टोटल चार प्राकृतिक प्रदेशों में बांटा गया है। पूर्वी बघेलखंड का पठार, जशपुर सामरी पाट प्रदेश, छत्तीसगढ़ का मैदान और दंडकारण्य प्रदेश। ठीक है, तो ये जो है ये किस ये किसके अंतर्गत आएगा? ये आएगा आपके छत्तीसगढ़ के मैदान के अंतर्गत। ठीक है, छत्तीसगढ़ का मैदान। अगर बात किया जाए आपके किस नदी प्रवाह तंत्र के अंतर्गत आएगा, तो ये आएगा आपके महानदी प्रवाह तंत्र के अंतर्गत। हमारा प्रदेश जो है आपके कई नदी प्रवाह तंत्र में बटा हुआ है, जैसे कि महानदी प्रवाह तंत्र, गोदावरी नदी प्रवाह तंत्र, सोनगंगा प्रवाह तंत्र, ब्राह्मणी नदी प्रवाह तंत्र, नर्मदा नदी प्रवाह तंत्र। तो उसमें जो है ये आपका जो नवगठित जिला है ये महानदी बेसिन या महानदी प्रवाह तंत्र का हिस्सा है। ठीक, अगर मिट्टी के विस्तार की बात करें तो यहां मुख्यतः आपके लाल पीली मिट्टी का विस्तार है। लाल पीली मिट्टी जिसमें आपके चावल भी लिया जा, जिसमें जो है मुख्यतः आपका लिया जाने वाला जो कृषि उपज है वो है चावल। इसके अलावा कुछ तिलहन फसल फसल भी जो है इसमें लिए जाते हैं इस लाल पीली मिट्टी में। ठीक, नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट यहां पे अगर हम वन्य जीव क्षेत्र की बात करें तो वन्य जीव क्षेत्र में यहां पर आता है आपका गोमर्दा अभ्यारण्य। इस आपके नवगठित जिले के अंतर्गत गोमर्दा अभ्यारण्य आएगा। और ध्यान दीजिएगा, इस गोमर्दा अभ्यारण्य पाए जाने वाला जो मुख्य वन्य जीव है वो है आपका सोनकुत्ता। संभावित उद्योग, संभावित उद्योग की अगर हम बात करें तो यहां पर जो है आपके कोसा का उत्पादन होता है, जो कि रेशम उत्पादन में आपका जिससे जो है रेशम का उत्पादन होता है। तो देखिए यहां पर जो है अगर संभावित संभावित उद्योग बोला जा रहा है, यहां पे स्थापित नहीं है, संभावित। अगर हम यहां पर कोई उद्योग स्थापित करना चाहे तो यहां पर संभावित उद्योग है आपका रेशम उद्योग। अगर हस्तशिल्प कला की बात करें तो हस्तशिल्प कला यहां पर प्रचलित है, झारा हस्तशिल्प कला। देखिए ये जो है आपका एक प्रकार का, जैसे आप बस्तर संभाग में पढ़े होंगे, बस्तर संभाग में आपने ढोकरा शिल्प पढ़ा है, तो जो ढोकरा शिल्प, घड़वा शिल्प, ये सभी के सभी आपके बस्तर संभाग में प्रचलित है। एक है आपका झारा शिल्प, झारा शिल्प जो है ये रायगढ़ क्षेत्र में है। ये जो है आपका भ्रष्ट मोम पद्धति पर आधारित है, यानी कि मोम का जो है मोम को पिघला करके उसे सुखा करके उसको एक शेप दे दिया जाता है जिसे रेत में दबा दिया जाता है। एक छेद के माध्यम से गर्म पिघलता हुआ धातु उसमें प्रवाहित किया जाता है, तो जो मोम है वो पिघल करके दूसरे सिरे से बाहर निकल जाता है और जो आकृति मोम की बनाई गई रहती है वो आकृति का रूप धारण कर लेता है धातु। तो ये एक प्रकार का जो है आपका धातु शिल्प से संबंधित है झारा शिल्पकला, झारा हस्तशिल्पकला। अगर हम बात करें यहां पर निवास करने वाली जनजाति, तो यहां पर आपके सवरा जनजाति, कोंध जनजाति, बिंझवार जनजाति यहां पर निवास करती है। सवरा, कोंध और बिंझवार जनजाति का यहां पर संकेंद्रण है। अगर हम विधानसभा सीट की बात करें तो यहां पर दो विधानसभा सीट आएंगे, एक है सारंगढ़ और दूसरा बिलाईगढ़, जो कि जिलों के नाम है, ठीक है, जिलों का नाम इन्हीं को लेकर बना गया है। तो ये जो सारंगढ़ और बिलाईगढ़ दोनों के दोनों आपका एससी यानी कि शेड्यूल्ड कास्ट यानी कि अनुसूचित जाति वर्ग के लिए आरक्षित सीट है, दोनों के दोनों विधानसभा सीट, ठीक है। अगर हम आपके सारंगढ़, सारंगढ़ और आपके बिलाईगढ़ दोनों के दोनों आपके अनुसूचित जाति वर्ग के लिए आरक्षित है। सारंगढ़ विधानसभा सीट की अगर हम वर्तमान विधायक की बात करें तो यह है आपके उत्तरी गणपत जांगड़े, ठीक है, उत्तरी गणपत जांगड़े जो कि वर्तमान में विधायक है आपके इस सारंगढ़ की, सारंगढ़ की, ठीक है। ये आपसे उतना डिटेल पूछा नहीं जाएगा, लेकिन नवगठित जिला है तो थोड़ा बहुत याद कर लीजिएगा, ठीक। और दूसरा है आपका बिलाईगढ़, बिलाईगढ़ के है आपके चंद्रदेव प्रसाद राय, चंद्रदेव प्रसाद राय जो कि विधायक है आपके बिलाईगढ़ के, बिलाईगढ़ के ये विधायक है। एक नॉलेज के लिए रख लीजिएगा। लेकिन इंपॉर्टेंट क्या है कि जो दोनों के दोनों सीट है ये आपके अनुसूचित जाति वर्ग के लिए, जनजाति नहीं जाति वर्ग यानी कि शेड्यूल्ड कास्ट के लिए आरक्षित है, ठीक। अब देखिए ये जो आपका सारंगढ़ है, ये सारंगढ़ हमारे प्रदेश के चौदह देसी रियासतों में से एक था, ठीक है, एक देसी रियासत था जहां पर राजगोंड वंश का शासन हुआ करता था। ऐसे टाइप के प्रश्न आते हैं एग्जाम में, ठीक है, कोई भी एक देसी रियासत दे देगा और बोलेगा कि इस देसी रियासत में किस वंश का शासन था, तो यहां पर जो है आपके राजगोंड, राजगोंड वंश का शासन था। इस रायगढ़ रियासत के संस्थापक माने जाते हैं नरेंद्र साय। नरेंद्र साय जो कि लांजी नामक क्षेत्र से आकर के बसे थे। देखिए यहां पर जो है लांजी नामक क्षेत्र का उल्लेख मिलता है, लेकिन लांजी नामक क्षेत्र किस राज्य से था इसको लेकर थोड़ा सा विवाद है। लांजी जो है एक आपके मध्य प्रदेश के बालाघाट वाले क्षेत्र के अंतर्गत भी एक लांजी आता है और दूसरा लांजी क्षेत्र जो है ये महाराष्ट्र राज्य के अंतर्गत भी एक लांजी क्षेत्र आता है। फिलहाल उतना डिटेल में नहीं जाएगा, बस एक याद रखिएगा कि लांजी नामक क्षेत्र से आकर के नरेंद्र साय ने यहां पर जो है आपके इस सारंगढ़ रियासत की नींव रखी थी, आदि पुरुष माने जाते हैं।
नर, नरेश सिंह, नरेश सिंह जो है इन्होंने विलय पत्र पर हस्ताक्षर किया था। जब भारत देश आजाद हुआ और भारत देश की आजादी के पश्चात पूरे के पूरे भारत की देसी रियासतों का विलय किया गया भारतीय संघ में, तो सारंगढ़ देसी रियासत का विलय भी भारतीय संघ में किया गया और उसके लिए विलय पत्र पर हस्ताक्षर करने वाले राजा थे आपके राजा नरेश सिंह। इनके हस्ताक्षर के पश्चात 1 जनवरी 1948 को यह सारंगढ़ रियासत भारतीय संघ में शामिल हो गया था। ठीक है, अगर अन्य महत्वपूर्ण तथ्य की बात करें तो सारंगढ़ में हुआ था एक सारंगढ़ किसान विद्रोह। सारंगढ़ किसान विद्रोह जो कि हुआ था आपके वर्ष 1941 में। इस विद्रोह के नेतृत्वकर्ता, किसान विद्रोह के नेतृत्वकर्ता थे दानीराम पटेल, जो कि चेरी नामक कर के विद्रोह में यह ये जो है आपका किसान विद्रोह हुआ था। तो इसको भी थोड़ा याद रख लीजिएगा कि सारंगढ़ क्षेत्र में किसान विद्रोह का नेतृत्व, किसान विद्रोह का नेतृत्व किसने किया था, तो दानीराम पटेल ने। सारंगढ़ क्षेत्र में किसान विद्रोह किस वर्ष हुआ था, वर्ष 1941 में। ठीक है, दानीराम पटेल प्रदेश में हुए किस किसान विद्रोह से संबंधित है, तो किससे संबंधित है, आपके सारंगढ़ किसान विद्रोह से। तो ऐसे प्रश्न पूछे जा सकते हैं। ठीक है, अब देखिए यह है आपके सारंगढ़-बिलाईगढ़ जिले का मैप। सबसे पहले इस सारंगढ़-बिलाईगढ़ जिले के अंतर्गत आने वाले जितने भी प्रमुख शहर है उन शहरों के नाम मैं आपको बताऊंगा, फिर एक एक करके सभी शहर से जुड़े हुए महत्वपूर्ण तथ्यों पर हम चर्चा करेंगे। ध्यान दीजिएगा, जिन भी स्टूडेंट ने छत्तीसगढ़ सामान्य अध्ययन का ऑनलाइन बैच ज्वाइन किया था वो भी इस सारंगढ़-बिलाईगढ़ जिले वाले टॉपिक को इसी यूट्यूब वीडियो से कवर करेंगे। वैसे तो मैंने आपको क्लास में सारंगढ़-बिलाईगढ़ और जितने भी नवगठित जिले हैं वो सारा कवर करा दिया था, लेकिन अब इसे एक अपडेटेड वीडियो की तरीके से इसे भी थोड़ा सा अपने नोट्स में एड ऑन कर लीजिएगा। ठीक, देखिए सारंगढ़-बिलाईगढ़, इस सारंगढ़-बिलाईगढ़ से होकर के एक नेशनल हाईवे गुजरता है जो कि आता है आपके बलौदा बाजार से। बलौदा बाजार के कसडोल की तरफ से एक नेशनल हाईवे इंटर करता है इस सारंगढ़-बिलाईगढ़ जिले में। इस नेशनल हाईवे का नाम है आपका नेशनल हाईवे नंबर 130B। देखिए जो नेशनल हाईवे नंबर 130B है इसकी शुरुआत होती है आपके रायपुर से। रायपुर से इंटर करता है ये बलौदा बाजार में और बलौदा बाजार के बलौदा बाजार को क्रॉस करते हुए कसडोल से होते हुए ये इंटर करता है आपके सारंगढ़-बिलाईगढ़ में। तो इस नेशनल हाईवे नंबर 130B जो है ये आपके बिलाईगढ़, बिलाईगढ़ से भटगांव, भटगांव से सरसीवा, सरसीवा से होते हुए ये, ये कनेक्ट करता है आपके सारंगढ़ को। यानी कि नेशनल हाईवे नंबर जो 130B है ये रायपुर, रायपुर टू बलौदा बाजार, बलौदा बाजार से कसडोल, कसडोल से बिलाईगढ़ और बिलाईगढ़ से सारंगढ़ इसे कनेक्ट करता है। सारंगढ़ में आकर के नेशनल हाईवे नंबर 130B and हो जाता है। इस सारंगढ़ से होकर के एक नेशनल हाईवे और गुजरती है जिसका नाम है national highway number 153। National highway number 153 जो कि इस सारंगढ़-बिलाईगढ़ के नीचे मौजूद है आपके महासमुंद, महासमुंद के सरायपाली से ये इंटर करती है और फिर ये सारंगढ़ से होते हुए ये जाकर के ऊपर कनेक्ट करेगी किसे, रायगढ़ को। तो नेशनल हाईवे नंबर जो 153 है वो आपका सरायपाली, सरायपाली टू सारंगढ़, सारंगढ़ टू रायगढ़ को कनेक्ट करता है। इधर एक और सड़क है, ये सड़क का कोई नाम नहीं है, ये सड़क जो है ये आपका बरमकेला, सरिया और रायगढ़ को आपस में कनेक्ट करता है। कोई आपके नेशनल हाईवे नहीं है, एक लोकल सड़क है जो आपके बरमकेला, सरिया और ऊपर जाकर के ये आपके रायगढ़ को कनेक्ट करेगा। तो ध्यान दीजिएगा, इस नवगठित जिले से होकर के दो नेशनल हाईवे गुजर रहा है। एक नेशनल हाईवे नंबर 130 बी जो कि बलौदाबाजार कसडोल से इंटर करेगा और आपके बिलाईगढ़ और सारंगढ़ को कनेक्ट करेगा, ठीक है, सारंगढ़ में आकर के एंड हो जाएगा। एक है नेशनल हाईवे नंबर 153 जो कि सरायपाली महासमुंद से होते हुए सारंगढ़ टू रायगढ़ को कनेक्ट करता है, रायगढ़ में जाकर के एंड हो जाता है। और एक लोकल सड़क है, इसमें आपके बरमकेला, बारदेगांव, सरिया और ऊपर जाकर के रायगढ़ में यह सड़क कनेक्ट होता है। अब देखिए एक एक करके सभी शहरों के नाम हम देखते हैं। सबसे पहले इस नेशनल हाईवे नंबर 130 बी पे मौजूद है आपके बिलाईगढ़, बिलाईगढ़ के बाद है भटगांव, भटगांव के बाद है सरसीवा, सरसीवा के बाद है आपका सारंगढ़। सारंगढ़ के अगर ऊपर जाएंगे इस नेशनल हाईवे नंबर 153 में तो ऊपर तरफ मौजूद है आपका हरदी, हरदी के साइड में मौजूद है आपका टीमर लगा। अगर इस सारंगढ़ से आगे बढ़ते तो यहाँ पे मौजूद है बरमकेला, बरमकेला के बाद है आपका बारदेगांव, बारदेगांव के बाद है सरिया। फिर ये सड़क ऊपर आपके रायगढ़ को कनेक्ट करेगा। इसी आपके सड़क में रायगढ़ की तरफ मौजूद है आपका एनटीपीसी, एनटीपीसी लारा पुसौर जो है इसी मौजूद है रायगढ़ में, वो रायगढ़ का टॉपिक है, ठीक। नीचे तरफ मौजूद है एक अभ्यारण्य जिसका नाम है गोमर्दा अभ्यारण्य। यहां पर मौजूद है एक शहर जिसका नाम है टीमर लगा। ऊपर तरफ से एक नदी प्रवाहित हो रही है जिसका नाम है आपका महानदी। चलिए अब एक एक करके डिटेलिंग करते हैं, ध्यान समझते हुए चलिएगा। सबसे पहले नंबर पर आपका इस नेशनल हाईवे नंबर 130 बी से हम इंटर करेंगे तो सबसे पहले पड़ता है आपका बिलाईगढ़। बिलाईगढ़ में मौजूद है एक मंदिर जिसका नाम है आपका किलबिली, किलबिली माता का मंदिर, ठीक है, किलबिली माता मंदिर। ये कहां पर मौजूद है पूछा जाए, किलबिली माता का मंदिर मौजूद है आपके बिलाईगढ़ में। देखिए अभी ये जो आपका सारंगढ़-बिलाईगढ़ जो नवगठित जिला है ये अभी अस्तित्व में आया है, अभी इसमें विकासात्मक कार्य किए जाएंगे, अभी जो है यहाँ पे उद्योग स्थापित किए जाएंगे, अभी इसमें डेवलपमेंट होगा। तो इसमें बताने के लिए कोई ज्यादा फैक्ट नहीं है। जैसे कि बिलाईगढ़, बिलाईगढ़ से जुड़ा हुआ कोई फैक्ट नहीं है, बस एक ही फैक्ट याद रखना है कि यहाँ पे किलबिली माता का मंदिर है। उसके आगे जाएंगे भटगांव और सरसीवा, इससे जुड़ा हुआ कोई फैक्ट नहीं है, लेकिन जगह के नाम आपको याद रखना है, भटगांव और सरसीवा। जब कभी भी आप इस नवगठित जिला सारंगढ़-बिलाईगढ़ से जुड़े हुए न्यूज आप न्यूज़पेपर में पढ़ेंगे तो आपको अक्सर ये सभी शहरों के नाम आपको पढ़ने के लिए मिलेगा। आपका भटगांव, सरसीवा, सारंगढ़, बरमकेला, सरिया, बारदेगांव, पुजारीपाली, हरदी, ये सभी के सभी शहरों के नाम आपको न्यूज़पेपर में पढ़ने के लिए मिलेंगे। तो बिलाईगढ़ में किलबिली माता का मंदिर है, भटगांव और सरसीवा से जुड़ा हुआ कोई फैक्ट नहीं है। सारंगढ़, सारंगढ़ जो है ये छत्तीसगढ़ के चौदह देसी रियासतों में से एक था, ठीक है, इससे जुड़े हुए फैक्ट हम देख चुके हैं। चौदह देसी रियासतों में से एक था जहां पे राजगोंड वंश का शासन था। इस सारंगढ़ रियासत के जो आदि पुरुष है वो है आपके नरेंद्र साय। न, राजा नरेश सिंह के द्वारा हस्ताक्षर, विलय पत्र पर हस्ताक्षर किए जाने के बाद एक जनवरी 1948 को यह सारंगढ़ देसी रियासत आपके भारतीय संघ में शामिल हुआ। तो यह है आपका सारंगढ़ देसी रियासत। और ध्यान दीजिएगा जो सारंगढ़ देसी रियासत है यही जो है इस नवगठित जिले का जिला मुख्यालय है, ठीक है, यही जो है इस नवगठित जिले का जिला मुख्यालय है। जिला मुख्यालय यानी कि जितनी भी आपके प्रशासनिक कार्य है वो यहीं से होंगे, यहीं पे आपके कलेक्टर बैठेंगे, यहीं पे आपके पुलिस अधीक्षक बैठेंगे। नॉलेज के लिए आपको बता दूं, जो भी सारंगढ़-बिलाईगढ़ जिले से आपके बिलोंग करते हैं तो आपके इस सारंगढ़-बिलाईगढ़ जिले के कलेक्टर अभी बने हैं डी राहुल वेंकट, और पुलिस अधीक्षक नियुक्त किए गए हैं आपके राकेश कुकरेजा। ये एग्जाम में प्रश्न नहीं पूछा जाएगा, लेकिन जो इस जिले से बिलोंग करते हैं उनकी जानकारी के लिए कि कलेक्टर जो है ये डी राहुल आपके वेंकट है और पुलिस अधीक्षक है राकेश कुकरेजा, ठीक है। तो ये है आपका सारंगढ़ जो कि एक जिला मुख्यालय है। इसके आगे जाएंगे तो यहां पर है आपका बरम केला। ध्यान दीजिएगा, ये जो बरम केला है और ये जो सरिया है, दोनों का नाम एक साथ लिया जाता है सरिया बरम केला के नाम से, ठीक है। सरिया बरम केला के नाम से जो है ये दोनों का नाम एक साथ लिया जाता है, सरिया बरम केला। इन दोनों के बीच में मौजूद है आपका बारदे गांव। बारदे गांव से मिला था आपके मौर्यकालीन सिक्के, ठीक है। ये जो आपका बारदे गांव है, बारदे गांव से हमें मौर्यकालीन सिक्के प्राप्त हुए थे। मौर्यकालीन सिक्के सामान्य अध्ययन का टॉपिक है, जाकर के इसे थोड़ा देखिएगा। बारदे गांव से जो है हमें मौर्यकालीन कुछ सिक्के प्राप्त हुए थे। अब फिर ये सड़क ऊपर चले जाएगा जो कि रायगढ़ को कनेक्ट करेगा। आगे रायगढ़ में इसी सड़क के ऊपर जो है आपका एनटीपीसी भी मौजूद है, इसी सड़क पे जो है आपका पुसौर भी मौजूद है। अब देखिए इसी बारदे गांव के ऊपर मौजूद है यहां पर पुजारी पाली। क्या मौजूद है? पुजारी पाली। ये जो पुजारी पाली है, इस पुजारी पाली में मौजूद है आपका केवटीन का मंदिर। केवटीन, केवटीन का मंदिर, ध्यान दीजिएगा, केवटीन का मंदिर। केवटीन ऐसी महिला जो कि मछली पकड़ती है उन्हें केवटीन कहा जाता है। केवटीन का मंदिर मौजूद है। ये जो केवटीन का मंदिर है, ये इसका निर्माण सातवीं से आठवीं सदी के आसपास इस मंदिर का निर्माण हुआ था। सातवीं से आठवीं सदी के आसपास इस मंदिर का निर्माण हुआ था। ये जो है आपके लाल ईंटों से निर्मित गुप्तकालीन, ठीक है, गुप्त काल के समय जो है इस मंदिर का निर्माण हुआ था। गुप्तकालीन भगवान शिव को समर्पित एक मंदिर है, भगवान शिव को समर्पित एक मंदिर है केवटीन का मंदिर। हमारे प्रदेश के प्राचीन मंदिरों में से एक है। एक मंदिर है आपका देवरानी जेठानी का मंदिर, ठीक है, जो कि तालागांव में स्थित है, और एक है आपका केवटीन का मंदिर जो कि आपके इस सारंगढ़-बिलाईगढ़ के पुजारी पाली में मौजूद है। केवटीन का मंदिर जो कि सातवीं से आठवीं शताब्दी के आसपास गुप्त काल में निर्मित, यानी कि गुप्त काल के समकालीन ये जो मंदिर है लाल ईंटों से निर्मित है और भगवान शिव को समर्पित है आपके केवटीन का मंदिर। कहां पर मौजूद है? आपके पुजारी पाली में। यहां पर अगर हम इस सारंगढ़ से ऊपर जाएंगे तो यहां पर मौजूद है आपका हरदी। हरदी में मौजूद है एक हवाई पट्टी। देखिए हवाई अड्डा और हवाई पट्टी यानी कि एयरपोर्ट और हवाई पट्टी में थोड़ा सा अंतर होता है। एयरपोर्ट जो है वो बड़े स्तर का होता है जहां पे डोमेस्टिक फ्लाइट्स यानी कि दूसरे राज्यों में जाने के लिए उड़ानें भरी जाती है, जबकि जो हवाई पट्टी है छोटे स्तर का होता है, ये पर्सनल यूज के लिए होता है। यहां पे चार्टेड प्लेन, प्राइवेट प्लेन या गवर्नमेंट के हेलीकॉप्टर्स यहां पर उतरते हैं। तो हरदी जो है, हरदी में मौजूद है एक हवाई पट्टी, ठीक, हरदी में एक हवाई पट्टी मौजूद है। नीचे यहां पर अगर आप देखेंगे तो यहां पर मौजूद है एक अभ्यारण्य जिसका नाम है आपका गोमर्दा अभ्यारण्य। गोमर्दा अभ्यारण्य पहले रायगढ़ के अंतर्गत आता था, अब जो है ये सारंगढ़-बिलाईगढ़ जिले के अंतर्गत आएगा, जहां पे पाया जाने वाला जो मुख्य वन्य जीव है वो है आपका सोन कुत्ता। कौन सा वन्य जीव पाया जाता है? सोन कुत्ता जो है यहां पर मुख्य रूप से पाया जाता है, ठीक। अब देखिए ऊपर तरफ से होकर के एक नदी प्रवाहित होती है जिसका नाम है महानदी। महानदी जो है सब महानदी आपका जांजगीर चांपा और नवगठित जिला सक्ती से होते हुए आपके रायगढ़ और इस सारंगढ़-बिलाईगढ़ जिले से होते हुए फिर ये महानदी आगे जाकर के उड़ीसा में इंटर करती है। देखिए महानदी अभी हमने पिछले स्लाइड में देखा था, ये जो है आपके महानदी बेसिन का हिस्सा यानी कि महानदी प्रवाह तंत्र का ही हिस्सा है। ध्यान दीजिएगा, इस महानदी के तट पर बसा हुआ यहां पर एक शहर है जिसका नाम है टीमरलगा। टीमरलगा में मौजूद है आपका नाथल दाई मंदिर। कौन सा? नाथल दाई, या कुछ पुस्तकों में लिखा हुआ मिलेगा नाथिल दाई मंदिर, नाथिल दाई मंदिर, ठीक है। देखिए नाथल दाई या नाथिल दाई मंदिर, इसी के ऊपर मौजूद है आपके जांजगीर चांपा, और जांजगीर चांपा में इसी महानदी के त्रिवेणी संगम पर मौजूद है एक शहर चंद्रपुर, ठीक है। चंद्रपुर, चंद्रपुर कहां पर है? आपके जांजगीर चांपा में। अगर नवगठित जिला आपका सक्ती बनता है तो ये चंद्रपुर सक्ती में चले जाएगा। तो जो आपका चंद्रपुर जो शहर है वहां पे त्रिवेणी संगम है महानदी, मांड नदी और लात नदी का, जिसके तट पर बसा हुआ चंद्रपुर, जहां पर चंद्रहासिनी माता का मंदिर है जो कि बावन शक्तिपीठों में से एक माना जाता है। देखिए जो आपके माता सती है, माता सती का मा, माता सती के शरीर को लेकर के भगवान शिव जो है पूरे ब्रह्मांड में घूम रहे थे, तब उनके माता सती के शरीर को भगवान विष्णु ने अपने चक्र से बावन हिस्सों में विभक्त कर दिया था। तो धरती के जिस जिस हिस्सों पे माता सती के शरीर गिरे थे वहां पर एक शक्तिपीठ स्थापित है, और भारत के हर राज्य जो है अपने स्थान पर एक शक्तिपीठ होने का दावा करते हैं। जैसे कि हम बात करें हमारे छत्तीसगढ़ में, तो छत्तीसगढ़ सरकार दावा करती है कि जो दंतेश्वरी माता का मंदिर है वहां पे माता सती का दांत गिरा था, इसीलिए उसका नाम पड़ गया आपका दंतेश्वरी माता। जो चंद्रपुर में जो चंद्रहासिनी माता का मंदिर है वहां पे माता सती के सिर का आभूषण चंद्रमा गिरा था, इसीलिए उस शक्तिपीठ का शक्तिपीठ में जो माता है उसका नाम है चंद्रहासिनी माता। वैसे ही दावा किया जाता है कि माता सती के नाक का जो नथनी है, जो नाक का आभूषण है, वो गिरा था आपके महानदी के तट पे इस टिमरलगा नामक स्थान पर। तो इस माता का मंदिर का जो नाम है, वो माता का जो मूर्ति है उसे नाम दिया गया है नाथलदाई मंदिर, ठीक है। हर राज्य के सरकार के द्वारा ऐसा दावा किया जाता है। टोटल बावन शक्तिपीठ है, उन बावन शक्तिपीठ में से एक माना जाता है आपके नाथलदाई मंदिर। एक तो चंद्रहासिनी माता का मंदिर है और एक है आपका नाथलदाई मंदिर, ठीक है। देखिए कुछ पुस्तकों में लिखा हुआ मिलेगा कि नाथलदाई मंदिर जो है ये आपके चंद्रपुर से कुछ ही दूरी पर, यानी कि चंद्रहासिनी माता के मंदिर से कुछ ही दूरी पर जांजगीर चांपा में या फिर नवगठित जिले सक्ती के अंतर्गत आएगा। लेकिन आप जाकर के नेट में सर्च करेंगे टीमर लगा, क्योंकि नाथलदाई मंदिर जो है टीमर लगा में है। टीमर लगा नामक स्थान किस जिले में है करके, तो आपको अलग से आ, नेट में सर्च करके मिलेगा रायगढ़, ठीक है। नेट में आप अगर सर्च करेंगे, क्योंकि ये जो है अभी रायगढ़ से ही पृथक होकर के सारंगढ़-बिलाईगढ़ बन रहा है, तो रायगढ़ वाले क्षेत्र के अंतर्गत आता है आपका टीमर लगा, ठीक है। और ये रायगढ़ के सारंगढ़ वाले हिस्से में आता था। अब सारंगढ़ पृथक होकर के एक नया जिला बन गया है सारंगढ़-बिलाईगढ़।
तो जो टीमर लगा है ये इस सारंगढ़-बिलाईगढ़ क्षेत्र के अंतर्गत आएगा। तो महानदी के तट पर टीमर लगा नामक स्थान पर मौजूद है आपका नाथलदाई माता का मंदिर। इंपॉर्टेंट याद रखना है। ये जो आपका महानदी, इस महानदी के ऊपर ही एक पुल निर्मित है, हमारे प्रदेश का सबसे बड़ा पुल, जिसका नाम है आपका स्वर्गीय दिलीप सिंह, स्वर्गीय दिलीप सिंह जुदेव सेतु, जुदेव सेतु। महानदी के ऊपर निर्मित सबसे लंबा पुल है आपका स्वर्गीय दिलीप सिंह जुदेव सेतु। इंपॉर्टेंट है, याद रखना है। तो ये है आपका सारंगढ़-बिलाईगढ़ जिले का डिटेलिंग। सारंगढ़-बिलाईगढ़ जिला जिससे होकर के दो नेशनल हाईवे गुजर रहा है, नेशनल हाईवे नंबर 130 बी जो कि रायपुर से होते हुए बलौदा बाजार, बलौदा बाजार को क्रॉस करते हुए कसडोल से होते हुए इंटर करेगा आपके सारंगढ़-बिलाईगढ़ में और सारंगढ़ में आकर के एंड हो जाएगा। नेशनल हाईवे नंबर 153 जो कि महासमुंद के सरायपाली से होते हुए सारंगढ़ टू रायगढ़ को कनेक्ट करेगा। नेशनल हाईवे नंबर 130 बी में जैसे ही इंटर करेंगे तो सबसे पहले मौजूद है बिलाईगढ़, जहां पे किलबिली माता का मंदिर है। उसके बाद भटगांव सरसीवा, केवल नाम याद रखना है। सारंगढ़ जो कि चौदह देसी रियासतों में से एक है। सारंगढ़ से आगे बढ़ेंगे तो सरिया बरम किला, दोनों का नाम संयुक्त रूप से लिया जाता है। बीच में मौजूद है बारदेगांव, जहां पर मौर्यकालीन सिक्के प्राप्त हुए थे। ऊपर मौजूद है पुजारी पाली, जहां पर मौजूद है केवटीन का मंदिर। केवटीन का मंदिर जो कि सातवीं से आठवीं शताब्दी के आसपास निर्मित भगवान शिव को समर्पित ईंटों से निर्मित गुप्तकालीन मंदिर है आपका केवटीन का मंदिर। नीचे तरफ आएंगे तो नीचे तरफ है आपके गोमर्दा अभ्यारण्य, जहां पर आपके मिलता है सोनकुत्ता, यानी कि सोनकुत्ता वन्यजीव यहां पे मुख्य रूप से पाया जाता है। ठीक है, ऊपर तरफ यहाँ पे है हरदी, हरदी जहां पर एक हवाई पट्टी है, उसके साइड में है टीमर लगा, जहां पर महानदी के तट पर नाथलदाई माता का मंदिर है। ठीक है, यहां पर आपके महानदी, महानदी जो प्रवाहित हो रही है, इस महानदी के ऊपर निर्मित एक पुल है जिसका नाम है स्वर्गीय दिलीप सिंह जुदेव सेतु, महानदी के ऊपर निर्मित सबसे लंबा पुल। एक और फैक्ट याद रख लीजिएगा, यहां से होकर के एक नदी प्रवाहित होती है जो कि आपके इस सारंगढ़ से होते हुए थोड़ा सा महासमुंद में इंटर करके वापस ये नदी आगे बढ़ती है। इस नदी का नाम है आपका सुरंगी नदी। क्या नाम है इस नदी का? नाम है आपका सुरंगी नदी, सुरंगी नदी, जो कि आगे जाकर के एक ओंगी नदी में जाके विसर्जित होती है और वो ओंगी नदी जाकर के महानदी में विसर्जित होती है। देखिए ये जो आपका सारंगी नदी है, आपसे बस ये प्रश्न पूछा जाएगा कि सारंगढ़-बिलाईगढ़ जिले से होकर के निम्नलिखित में से कौन सी एक नदी प्रवाहित होती है, तो वो है आपके सुरंगी नदी। इस सुरंगी नदी का जो उद्गम है वो इसी सारंगढ़-बिलाईगढ़ जिले के क्षेत्र से होता है। कहां से एग्जैक्ट होता है इसका कोई लोकेशन पता नहीं है, लेकिन अगर आप अभी ये अगस्त महीने करंट अफेयर पढ़े होंगे तो उसमें ध्यान देंगे कि ये जो आपके नीचे तरफ महासमुंद जिले में इंटर कर रही है, यहीं पर महासमुंद जिले में मिला है आपके डेढ़ अरब वर्ष पुराना बहुकोशीय शैवाल के जीवाश्म।
अगस्त महीने करंट अफेयर में पहला ही टॉपिक था जिसमें इस सुरंगी नदी खंड में ही मिला है आपके डेढ़ अरब वर्ष पुराना महासमुंद जिले में, सारंगढ़-बिलाईगढ़ की बात नहीं कर रहा हूं, महासमुंद जिले में मिला है आपका बहुकोशीय शैवाल के साक्ष्य, ठीक है, बहुकोशीय शैवाल के जीवाश्म के साक्ष्य मिले हैं, ठीक। तो ये जो सुरंगी नदी है उसका उद्गम होता है नीचे महासमुंद से होते हुए वापस ये आपका इंटर करेगी सारंगढ़-बिलाईगढ़ में और आगे जाकर के महानदी की एक सहायक नदी ओंगी में जाकर के विसर्जित होती है। तो सुरंगी नदी का भी नाम याद रख लीजिएगा, ठीक है। तो चलिए आज के लिए इतना ही। किसी प्रकार का डाउट हो तो आप नीचे कमेंट करके पूछ सकते हैं। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। धन्यवाद।